हे गाइज, मैं सुजीत और आप देख रहे हैं sujeet gardening tips. Guys, आज की इस video में हम आपके साथ शेयर करेंगे syngonium plant ke bare में। syngonium plant को हम आउटडोर और इंडोर किस तरीके से रखना चाहिए, इसकी कौन सी वैरायटी आती है जो कि हम आउटडोर में रख सकते हैं और कौन सी वैरायटी होती है जो इंडोर में रखा जाता है। इस video में आपके साथ हम syngonium plant ke bare में कुछ केयर टिप्स भी शेयर करने वाले हैं। video को लास्ट तक देखना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं जो भी video डालता हूँ बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होती है आप लोगों के लिए। तो चलिए हम video को शुरू कर लेते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप इस प्लांट को देख रहे हो, ये आउटडोर प्लांट है और हम इसे इंडोर में भी रख सकते हैं और आउटडोर में भी रख सकते हैं। दोनों जगह बहुत ही अच्छी तरीके से सर्वाइव करेगा। और जैसे कि आप देख रहे हो इसमें कुछ बेकार पत्ते हैं, तो इसको रिमूव करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि हमारा प्लांट हमेशा फ्रेश बना रहे। तो आप लोग ऐसे ही पत्ते को रिमूव कर दिया करिएगा। एंड बाकी ये जो syngonium प्लांट्स होते हैं, हम इनको जो है कटिंग से grow करते हैं। कटिंग से बहुत ही आसानी से grow कर जाता है। और बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे आ, कुछ रूटिंग भी निकल रहे हैं। अगर हम यहाँ से इसको कट करके लगा देते हैं तो बहुत ही आसानी से grow कर जाएगा। और बाकी कटिंग से ही हम इसे grow करते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप इसे आउटडोर में और इंडोर में दोनों जगह रख सकते हो, प्रॉपर तरीके से ये सर्वाइव करेगा। एंड बाकी रही बात इस प्लांट की, तो ये इंडोर प्लांट है, हम इसे आउटडोर में नहीं रख सकते, क्योंकि आउटडोर में रखने से क्या हाल होगा, जैसे कि ये पत्ते कुछ जल गए हैं तो इस तरीके से आपके प्लांट के जो साइड साइड के पत्ते हैं वो सारे जल जाएंगे। और इधर जो मई जून का महीना जो होता है, इस टाइम पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। अगर आपने आउटडोर में रखा इस प्लांट को तो आपका प्लांट पक्का है, ख़त्म हो जाएगा वहाँ पे, क्योंकि जल जाएंगे पूरी तरीके से तो बेकार ही हो जाएगा। तो आप इसे डायरेक्टली आउटडोर में नहीं रख सकते। और बाकी इस प्लांट को चाहो तो ब्राइट सनलाइट में रख सकते हो, जहाँ पे आधी धूप और आधी छांव रहती हो, वहाँ पे ये अच्छी तरीके से सर्वाइव करेगा। बाकी डायरेक्टली सनलाइट में नहीं सर्वाइव करेगा। तो इस तरीके से आप इस प्लांट को आ, अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। और बाकी रही बात इस प्लांट को किस तरीके से केयर करना है, केयर इस तरीके से करना है क्योंकि ज़्यादा वाटरिंग नहीं चाहिए होता है इस प्लांट को। वाटरिंग की बात करें तो हमेशा आपको हाँ नमी बना के रखनी है। नमी बना के रखोगे तो क्या होगा कि आपका प्लांट कभी बेकार नहीं होगा। और ओवर वाटरिंग किसी भी प्लांट में करोगे, अगर आपका प्लांट मान लीजिए पॉट में है, ज़्यादा वाटरिंग अगर करोगे इस प्लांट में तो ओवर वाटरिंग करने की वजह से रूट आपकी डैमेज हो सकती है। तो इसलिए ज़्यादा वाटरिंग नहीं करना है आपको, बस केवल नमी देखना है। जैसे कि मैं सभी video में बताता हूँ आप लोगों को कि केवल आप नमी बना के रखो किसी भी प्लांट में, जिससे कि आपका प्लांट कभी बेकार ना हो। बाकी वाटरिंग का यही फंडा होता है।
और बाकी गाइस इस प्लांट को हम ज़्यादा खाद वाद नहीं देते हैं, क्योंकि ये विदाउट खाद के ही आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है। ना कि इसमें गोबर खाद है, ना ही कुछ डला है, बस केवल ओनली सॉइल है। और आप देख सकते हो कितना बुशी बना हुआ है। अब यहीं पे अगर आप खाद वगैरह यूज करते हो, मान लीजिए गोबर खाद डाल देते हो या फिर डीएपी वगैरह कुछ भी डालते हो इसमें, तो सोचो आपका प्लांट कितना ज़्यादा बुशी बन जाएगा। और खाद की बात करें तो आप दो महीने में, तीन महीने में एक बार डाल सकते हो और आपका प्लांट बहुत ही ज़्यादा बुशी बन जाएगा। और कुछ इस तरीके से आप अपने प्लांट को, जैसे कि मैंने बताया, आउटडोर और इंडोर कैसे रखना चाहिए। और बाकी ये जो आप वैरायटी देख रहे हो, ये आउटडोर इंडोर दोनों जगह रख सकते हो, ये प्रॉपर ग्रो करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो कुछ इस तरीके से syngonium plant को आप केयर कर सकते हो। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, अगर चैनल पे न्यू हो सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको अभी भी कुछ समझ में नहीं आया है तो नंबर स्क्रीन पर शो कर रहा है, मेरे से प्लांट खरीद भी सकते हो और जानकारी भी ले सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।